अगर आप SSC रेलवे और बैंकिंग की तयारी कर रहे तो सुपर कोजिंग आपनी लेकर आया एक अमार के दार प्लै सेल जहां पर आपको मिलेगा 30 प्लस 20 परसेंट का डिसकाउट और ये सेल वैलिड है 18 और 19 नॉम्बर को तो जाए और इस ओफर का लाब उठाइए है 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 अगर वैरी गुड मौनिंग वेलकम तो टेस्स बूक सूपर कोचिंग पर बैंक एग्जांब कैसे आप सब लोग जिया आज काफी सारे दोस्तों की हमारी एक्जाम है आज और कल में सब को अल दे वेरी बेस्ट बड़िया तरीके से पेपर दीजेगा एक्जाम दीजेगा और सब कुछ आपको आता है बस एक लास्ट मूमेंट पे खुद के उपर confidence रखना बहुत ज़रूरी है और सही तरीके से questions को choose कीजे and solve the paper एक्जाम एनलेसिस में मुलाकात होगी बातचीत होगी don't worry about that चलो तो session के शुरुआत में कुछ questions हमारे दोस्तों ने पूछे हुए तो उसके answer मैं पहले कर देता हूँ वह बढ़िया से questions सबसे पहला question मैं अगर बात की जाए फ्रेंड शोरिंग वाला तो उसका ना एक MCQ डाला हुआ है मैंने तो वहाँ पर discuss कर लेंगे बढ़िया तरीके से detail तरीके से और question के नजरिये से हमारी बात हो जाएगी so don't worry about that I will talk about it but MCQ डाला हुआ है वहाँ discuss कर लेंगे एक question पुछा के था that is Sue Sherfa spelling बलाई कुछ भी होगा this pronunciation is called as a Sue जैसे Sue Shave होता है अपने कभी सुना होगा Sue Shave जो main shape जो है उनको जो assist करने के लिए होते है उनने Sue Shave कहा जाता है यह शायद आपने hotels में या जो अलग-अलग reality प्रोग्राम्स होते हैं वहाँ पे शायद आपने सुना होगा तो वैसी Sue Sherpa is the concept means main जो शेरपा है उनको assist करने के लिए जो person रहेगा उसे Sue Sherpa कहा जाता है तो अगर यह word कही भी आपको दिखता है इसका मतलब है कि इससे assistance वो assistance है main personality को तो Sue Shave, Sue Sherpa these are the concepts यह ऐसे concepts होते हैं एक और question था अभी इस comment section में नहीं दिख रहा है पर मैंने morning में उसको पढ़ा regarding TIN, tax information network कहते है उसे और tax information network is a single window platform जिसके तुरू tax की सारी information मिलेगी तो income tax का जो भी data है जो भी income tax आप file करते हो income tax returns आप file करते हो वो सारा data access करने के लिए network create किया गया है so it's a single window system, single window system का मतलब है आपको 10 जगह, 10 website, 10 platform पे जाने की ज़रूत नहीं सारी information income tax की वो TIN के platform से मिल जाएगी जिसको हम लोग normally कहते है tax information network तो obviously उसका income tax के उपर impact होगा because उसी के लिए उसे बनाया गया है उसी के लिए उसे create किया गया है so it's kind of a platform, kind of a website, kind of a forum for income tax एक और question था कि gold और US dollars में क्या relation है my dear friend, international market में gold की value is directly related to the value of the dollar तो dollar के value में अगर कोई भी change होता है तो gold के value पे वो reflect होता है यह पूरे दुनिया का एक सबसे बड़ा सत्य है सबसे बड़ी reality है, याद रखेगा तो इसलिए जब भी dollars के value में change होता है उसका impact automatically gold पे दिखाई देता है because they are related to each other so gold all over the world जब भी trade करेंगे जब भी selling purchasing होगी वो dollar के value में ही होती है dollar के value में ही उसे calculate किया जाता है and that's why whenever there is a change in the value of the dollar it will directly impact on the gold gold के value पे उसका direct impact होता है यह आप कही भी check कर सकते हो किसी भी economic यह बहुत basic concept है तो यह कुछ basic questions थे हमारे दोस्तों ने पूछे हुए अब start करते हैं आज के lecture को सबसे पहले आज exam भी है S.B.A.C.L.R. का तो उन सारे हमारे दोस्तों को all the very best now we'll talk about this world toilet day तो आज है दुनिया का world toilet day जो आज पूरे world में observe किया जा रहा है तो इंडिया कैसे पीछे रहेगी तो इंडिया में सच्छता रन organized किया गया है एक marathon organized किया है सच्छता रन कहते है and this सच्छता रन is organized by ministry of जलेशक्ती जलेशक्ती मंत्राले गजंदर सिंग शेखावत सर उनके द्वारा ही से organized किया गया है so all over the India अलग-अलग जगव पर ये program organized किया जाएंगे again world toilet day 19th of November याद रखेगा सच्छ भारत mission 2.0 इंडिया के अंदर चल रहा है सच्छ भारत mission 2.0 तो उसी के हिसाब से इसे organized किया गया है questions यहाँ पर बहुत सारे आएंगे multiple questions again सच्छ भारत mission 2014 में सच्छ भारत mission 2.0 की बात करेंगे second phase इसकी शुरुआद 2021 से हुई थी याद रखेगा 2014 यह 2021 सच्छ भारत mission 1 was about open defecation free India खुले में शौच नहीं होना चाहिए इसलिए toilet की बात की जा रही है खुले में शौच नहीं होना चाहिए यह सच्छ भारत mission 1 का सबसे बड़ा और primary motto था primary motto ODF free या open defecation free India सच्छ भारत mission 2.0 का main motto है open defecation free plus and plus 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 और plus plus का मतलब क्या है यहाँ पे ODF plus और plus plus लिखा होता है इसका purpose है west management plastic west management liquid west management solid west management यह जो west management होता है यह यहाँ पे focus है plus motivation, awareness यह सारी चीज़े यहाँ पे include होती है सच्छ भारत mission 1 सच्छ भारत mission 2 फिलाल 2 की बात करेंगे 2021 से शुरू हुआ सच्छ भारत mission के लिए overall budget 62,000 करोड kept by government of India 62,000 करोड 2024 पच्चिस तक यह budget use किया जाएगा यह point government के द्वारा mention किया गया है again 62,000 करोड is the budget so आज है world toilet day सच्छ ता run ministry कौन सी ministry organize कर रही है 200 अच्छ भारत mission हमारे पास है दूसरे mission का budget क्या है यह भी मैंने आपके साथ बात की अब theme देख लेते हैं theme तो common है theme common है theme में कोई changes नहीं है theme रखा हुआ है making the invisible visible के यह theme है last year भी यही theme था उसके एक साल पहले भी यही theme था so theme is constant theme में कोई changes नहीं किये गए है so again making the invisible visible यह इस साल का theme है इसका मतलब क्या होता है देखिए ground water है ground water है suppose a toilet है जो भी west है वो west इस तरीके से manage कीजे कि ground water impact नहीं होना चाहिए या ground water खराब नहीं होना चाहिए यह एक main motto रखा जाएगा नहीं तो ऐसा है कि toilets हम बना रहे है पर उस toilets की west के वज़े से अगर ground water खराब हो रहा है तो फिर क्या sense बनता है तो और pollution create होगा तो यह जो making the invisible visible है यह concept का मतलब है कि toilets अगर create हो रहे west management इस तरीके से कीजे कि जो ground water है वो खराब नहीं हो और उसे सही तरीके से use कर सके आप यहाँ पर देख से तो well so that is the point which is mentioned over here यह point यहाँ पर mention किया गया देखे again जो point में बताने की कोशिश कर रहा था ध्यान रखेगा so world toilet day इंडिया में क्या हो रहा है discuss कर लिया so अच्छा भारत mission 1.0, 2.0 1.0 में open defecation free 2.0 में open defecation free plus and plus plus इनका concept हमने discuss किया अब एक और point अब यह day तो हम discuss कर रहे है ठीक है यह सारी तो बात हो गई sustainable development goal number 6 यह याद रखेगा SDG number 6 के हिसाब से इसे observe किया जा रहा है इसे celebrate किया जा रहा है और जो आपके लिए important है ठीक है clear हो गया sustainable development goal number कोन सा है total 17 goals हमारे पास है उसमें से goal number 6 जो है वो 6 sanitation water के regarding बात करता है तो उसी के हिसाब से यह debut observe हो रहा है और सच्च भारत mission जो इंडिया में बनाया गया वो भी इसी goal के हिसाब से है एक और चीज सच्च भारत mission इंडिया में दो तरीके से implement होता है एक urban affairs ministry implement करती है और दूसरा जलशक्ती मंत्राले implement करता है जलशक्ती मंत्राले यह rural area के लिए implement करेगा urban affairs ministry obviously urban area के लिए implement करेगी यह हमें already पता है हम इसके बारे में इसके पहले भी बात कर चुके हैं तो जब भी सच्च भारत mission के द्वारा rural area की ranking आती है तो वो ranking जलशक्ती मंत्राले देता है जब भी indoor जैसे city का बात होता है सच्च सर्वेक्षन के अंदर तो वो ranking urban affairs ministry देती है गड़बड मत करना this ranking of rural area is not given by rural development ministry this ranking is given by जलशक्ती मंत्राले इसलिए lecture के शुरुवात में ही मैंने आपको ministry का नाम mark करके बताया था कि भाई कौनसी ministry ये सच्चता run organize कर रही है याद रखिए चलो एक और point discuss कर लेते है and the point is this सच्च सर्वेक्षन जैसे मैंने सच्च सर्वेक्षन का नाम लिया मुझे पता है ये इस से आपको अलग महबत हो गई होगी फटाफट फटाफट सबसे topmost city कौनसी है सबसे bottom city कौनसी है garbage free city कौनसी है ये बहुत सारी बात है अच्ची बात है बिलकुल याद होना चाहिए no doubt but बस इसके भरोसे exam नहीं होती है ये भी समझी है इसके भरोसे exam नहीं होती सिर्फ इन ranking के भरोसे ये भी देखना पड़ता है कि what is 106 भारत mission उसका कौनसा face चल रहा है budget क्या है कौनसा sustainable development goal है कौनसी ministries है ये भी देखना उतना ही ज़्यादा जरूरी है जितना आप ranking के तरफ focus करते हो हियाद रखिया so चलो topmost city everyone knows indoor है then surat है नभी मुंबई है then Wysak and then Vijaywara ये top five sorry 100,000 population की अगर बात की जाए तो वहाँ पे Panjgani which is in Maharashtra then Patan then Karad Lonavla and the Karjan so यहाँ पे छोटे cities की बात करें तो महाराश्टा की top five में चार cities है और एक city 36 गड़की है so small cities की बात की जाए तो ये ranking है बड़े cities की बात करें तो ये ranking है आज कल ना examiner examiner वैसे पहले से smart है कि हम से smart तो examiner होते है no doubt about that examiner को पता है बच्चे ये रट के जाते है रट के जाते है तो examiner ये पूछता है कि बेटा छोटे cities में topmost को ने बता दे फिर वहाँ पे 60% अईसी गायप हो जाते because जो headline थी one liner था वो तो हमने रट लिया अंदर क्या लिखा था उसमें तो हमें बहुत जान पे आ रहा था हमें बड़ा बोर हो रहा था तो वो 40% students है जो इन चीजों को सही तरीके से पढ़ते है तो हमें उस level पे जा रहा है दूसरा bottom cities अकिन दे कि bottom में इतना जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है bottom को लेके हमारी exams में इतने questions नहीं आते जितने UPSC level में आते तो आप bottom को skip कर सकते हो वहाँ पे दिक्कत नहीं जाएगी अरे हाँ एक रहे गया यार garbage free Indoor become the India's first seven star garbage free city Indoor के दो है तो सच्च बारत अभियान के अंदर topmost है no doubt तो garbage यह seven star five star भी garbage cities हमारे पास है पर यह seven star पहला तो याद रखेगा Indoor को लेके यह भी question आपके लिए बन सकता है seven star garbage free city इसके अलबा सूरत बोपाल मैसूर नभी मुंबई विशा का पटनम अंतिरूपती यह five star garbage free cities है ना इंटर्व्यूस में अभी IBPS, RRB, PO के इंटर्व्यूस चल रहे थे हमारे दो-चार students है उनको यह question पूछे गया है so एक student है हमारे Indoor से बिलॉंग करते थे उनको पूछा seven star garbage free city कोन सी है यह बता दो और five star garbage free city के अगर एक दो नाम भी पता है तो please बता दो so even in the interviews they are asking the questions so थोड़ा ध्यान रखेगा अगर आप इन में से किसी city से बिलॉंग करते हो तो शायद question पूछ सकते है पता होना जरूरी है दूसरा now cleanest state सबसे clean state कोन से है so Madhya Pradesh state more than 100 urban local bodies Madhya Pradesh सबसे top में आ रहा है 36 गर second place में आ रहा है के अं थर्ड पे महाराश्ट आ रहा है so that is a point less than 100 local bodies so Tripura emerge as the cleanest state जारखन उत्तराखंड second and third spot respectively तो बड़े states की बात करे तो Madhya Pradesh सबसे top में जाएगा 36 गर सेकंड नमबर पे महाराश्ट थर्ड पे छोटे states की बात करे Tripura जारखंड और उत्तराखंड इनकी ranking आती है अब जाते rural के ranking में यह urban की ranking थी जो भी ranking हमने अभी तक डिसकस की वो urban की ranking थी अभी rural की ranking and the rural की ranking is given by जलशक्ती मंत्राल है गजंदर सिंग शेखावत साब So top three states and UTs तेलंगाना सबसे top में हरियाना second number पे तमिलनाडू third number पे छोटे states या UTs की बात करे तो अंदमान निकोबार दादरा नगरवेली सिक्किम तो यह rural area का ranking है rural में state में सबसे topmost state तेलंगाना, हरियाना, तमिलनाडू छोटे states या UTs की बात करे अंदमान, रिकोबार, दादरा नगरवेली, दमन्दियू यह small states या UTs में यहाँ पे आता है and district की बात करे तो भिवानी district from the हरियाना यह topmost district है रूरल के ranking में and जक्तियाल and निजम अबाद यह तेलंगाना के दोनों तेलंगाना के second and third rank पे और यह हरियाना का है which is at the top rank again यह rural की ranking थी तो हमने urban, rural दोनों के rankings को एक बार revise कर लिया state के rankings भी हमने देख लिये and we talked about छोटे states, बड़े states वो भी हमने cover कर लिया तो यह था आज का important day important day की बातचीत से लेके कहा तक पहुँचे योजना भी cover हो गई sustainable development goal भी cover कर लिया theme तो देखते ही है उसमें कोई दिक्कत नहीं इंडिया में कौन सा program organize किया गया इस toilet day को धान में रखते हुए वो भी बात कर लिया प्लस कुछ revision वाला point आ वो भी cover कर लिया यह important day जो इस month में होते हैं उसका एक थोड़ा सा list यहां पर देख सकते हो आप एक बार go through कर लिजएगा चलो बटा city is city नहीं small city, बड़ी city city is city is always given by the urban affairs ministry rural areas will go to जलशक्ति मंत्राले तो कभी यह मत सोचना कि बड़ी city के लिए urban affairs ministry है देखो दोस्त मैंने आपको last time भी बताया था हमारे पास hundred smart cities develop करने का program है वो भी urban affairs ministry implement करती है छोटे cities को develop करने के लिए अम्रुत नाम की योजना है वो भी urban affairs ministry implement करती है तो फिर छोटी city हो या बड़ी city हो के we'll go to the urban affairs ministry rural areas की जब बात की जाएगी then we'll go to the जलशक्ती मंत्राले for the ranking and for other stuff ठीक है so याद रखेगा और rural areas की ranking ना ऐसे नहीं आती है उसकी district wise ranking आती है जो मैंने अभी आपको बताए थी ठीक है कौन सा district सबसे टॉप में आएगा चलो anyway कल homeward दिया था मैंने north east के states की capitals प्लस उनके cm और उनके governors के नाम के तो ये north east ये states है के सिक्किम को भूलना नहीं है के वल seven sisters seven sisters करते बैठते है और ये भुरेज रह जाता है के तो इसको नहीं भूलना है ये भी उतना ही important है तो चलो ये तो यहाँ पर सब के capitals लिखे हुए एक link मैंने डाली है उस photo के उपर ने एक link है बड़ी खुबसुरत सी link है अगर आपको कभी भी लगता है कि इंडिया के cm इंडिया के governors के या state के governors के नाम या state के cms के नाम नहीं पता या कही पर शायद wrong information है इस website पर चले जाना यहाँ पर सारे governors के नाम up to date होते up to date के अगर आपको example देखना है तो यह देख लिजे west bengal okay so यहाँ पर आपको सारे नाम up to date मिल जाएंगे इंडिया के सारे states के governors इंडिया के यूटीज के lieutenant governor इंडिया के जितने भी ministers है सारे ministers के नाम यहाँ पर आपको दिखाई देंगे so every information is here सारी information यहाँ पर damn everything so इसकी link जानबूज के डाल के रखिए so whenever you feel कि यार कही पर शायद गलत information है शायद google पर नहीं मिल रहा है तो google पर करते ना तो पुदानी information Wikipedia पर कई बार old information होती है यह website आपके mobile में bookmark कर लीजे आपके laptop में bookmark कर लो जब कभी confusion लगता है तो president, vice president, PM, council of ministers, governors, lieutenant, governor, CM judges of supreme court, army forces के chief members of parliament, MLA, MLCs सब की list यहाँ पर है और updated list यहाँ पर आपको दिख जाएगी इससे जादा और trustworthy क्या हो सकता है हम भी, मैं खुदी बोलता हूँ जब हम लोग भी notes बनाते है इसी का use करते है because it trustworthy Government of India की website है तो मेरे ख्याल से आपको दिक्कत नहीं जाएगी ठीक है तो वो link यहाँ पर है ध्यान रखेगा बेटा, वहाँ पर क्या लिखा था? थोड़ा पढ़ लिया करूँ ना वहाँ पर लिखा था small states and uts कि वहाँ नीचे लिखा था मैंने दिखाया भी और मैंने बोला भी तो मेरे शब्दों पर भरोजा रखो कि वहाँ मैंने आया था था चोटे states और uts दोनों को साथ में तो उपर अंदमान नीको बार लिखा है तो नीचे small street का नाम लिख सकते है न के anyways question आपके सामने जी हाँ तभी हमारे मैंने question पुछा था हूँ वो question यहाँ पर है friend shoring पढ़िए मैं इसका answer आपको कर देता हूँ it is a strategy where a country procures goods and promote trade only if the other country shares common value of the procuring country it could further enable the globalization process so what can be the answer answer पर आजाता है मैं directly answer पर आता हूँ answer is one यह friend shoring क्या होता है आजकल बहुत चर्चा में चल रहा है देखिए concept क्या है it's a strategy where a country procures goods and promote the trade only if the other country shares the common value of the procuring country यह concept क्या है for example suppose कोई XYZ country है वो उसी country से relation रखेगी अगर वो country इनके mindset को follow करती है for example मैं example देता हूँ say Russia Belarus यह दोनों एक यह mindset रखेए इसलिए इनका relation अच्छा चल रहा है North Korea कई बार केवल चाइना से बातचीत करती है बागे किसी से बातचीत नहीं करती because उनकी यह सोच है कि जो हमारे mindset को match करेगा हम उनसे ही बात करेंगे हम उनसे ही ट्रेट करेंगे हम उनसे ही चीज़े खरीदेंगे this is very dangerous नहीं यह बहुत dangerous है because यह globalization के against जा रहा है it is going against the globalization globalization का मतलब क्या होता है हर country का अपना mindset हर country के government का अपना mindset अलग रहेगा पर हमें business करना है for example suppose कल अगर Israel के PM चेंज हो गए और वो PM शायद इतना broad mindset नहीं रखते तो क्या हम relation तोड़ देंगे नहीं कल अगर Biden साब के जग़ा वापस Trump साब आगे क्या हम relation तोड़ देंगे नहीं तो यह जो है न friend shoring यह concept क्या बताता है कि अगर आपका mindset same है तो ही आप business करोगे otherwise business छोड़ दोगे ऐसा नहीं होता है ऐसा है कल अगर suppose इंडिया में government में कुछ changes हो गए तो क्या बाकी countries हमसे relation तोड़ देगी नहीं trade is trade relation is relation so friend shoring is very dangerous for globalization क्योंकि उसमें छोटे छोटे group बन जाते है दो-दो countries अपना अलग से काम करती है तो इसलिए बात्चीच चल रहे थी कि ये जो concept आज के date में बहुत चल रहा है आज तो आजकल तो बहुत चर्चा में चलता है कि ये country का अपना अलग group चल रहा है वो country के अपनी अलग प्यार महबबच चल रही है so it is a friend shoring and which can harmful for the globalization वसुदेव कुटमबकम की हम लोग बात करते है इंडिया करता न वसुदेव कुटमबकम और वसुदेव कुटमबकम के अंदर अगर हम छोटे छोटे friend shoring करते है तो फिर क्या मतलब इसलिए WTO बार बार कहता है WTO का concept बढ़ अच्छा है कि पूरी दुनिया को एक ही तरीके से treat कीजे अगर उसमें आप अलग-अलग छोट-छोटे group बनाओगे तो it can be very dangerous. So that is the concept here. यही concept यहाँ पे So answer is one. One यहाँ पे answer है. Second यहाँ पे wrong है Now with reference to United Nations Population Fund, consider the following statement. United Nations Population Fund को लेके question है Which of the following statement is correct? कौन सा statement correct है? Answer is both. Don't know. The budget is not supported by It is not supported by UN budget. UN के budget से यह पैसा Population Fund वाला concept UN के budget से नहीं आता Respect to countries करती है Respect to country को करना पड़ता है तो जो भी country member countries है वो खर्च करेगी Member countries, NGOs, CSR Corporate Social Responsibility तो इसका जो पैसा है वो UN के थू नहीं आता UN के वल policy बनाएगी UN के वल policy बनाएगी UN का ECOSOC है 1945 में ECOSOC को बनाए गया था इसका headquarter New York में है यह UN की authority है So it makes the mandate It makes the policy But जो पैसा है वो member countries अलग-अलग foundations, NGOs या फिर बड़ी-बड़ी कमपनियां होती न Microsoft हो गया या जैसे इंडिया में Wipro है Reliance है HCL है उनका CSR उनका पैसा यहां यूज करेंगे So answer is both दोनों पॉइंट सही है यह not शायद आपके लिए problem create कर सकता है ध्यान रखेगा और पहला पॉइंट तो एकदम सही है उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है Sexual and the reproductive health agency यह तो एकदम सही है ठीक है तो दोनों पॉइंट यहां पे right है बस याद Ecosoc Ecosoc को फूल फॉर्म लिखा है 1945 New York में headquarter है next question regarding G20 summit which of the following statements correct कौन सा statement correct है G20 चलो बताईएगा सारे के सारे statement wrong है All statements are wrong सारे statements गलत है 80% of not the world's population 80% of world's GDP हम GDP बोल चकते है not the population population 65% के आस पास का है 80% of the GDP not the population के सारे statements wrong है Iran, Bangladesh, Nepal are not the part of G20 इनको invite किया गया है invitation इनको भेजा गया है but they are not the part of G20 they are the invites they are the guests के याद रखेगा so 1999 not 1991 1999 यह point यहापे mention किया गया ठीक है इसा कुछ नहीं है yes, new world को promote करना है but led by the western country यह wrong statement बन जाता है ठीक है Global Offshore Wind Alliance चलो बताइएगा Global Offshore Wind Alliance Wind Energy पता होगा offshore का मतलब है कि आपके जमीन से दूर ना बहुत बार समुंदर में बड़े बड़े wind mills लगते है सो Global Offshore Wind Alliance की बात की जा रही है International Renewable Energy Agency अब उधाबी में जिसका headquarter है के तो पहला point यहाँ पे सही है एकदम सही दूसरा point यहाँ पे गलत है India is not the member India इसका member फिलाल नहीं है तो इसमें countries कौन सी कौन सी आते हैं 9 countries है Belgium, Columbia, Germany, Ireland, Japan, Netherlands, Norway, UK and US India is not the part of this 2005 में इस Global Offshore Wind Alliance को create किया गया India इसका part फिलाल नहीं है 9 countries इसका part है तो यह point लिखा गया है धान रखेगा और first is absolutely right पहले में कोई गलती नहीं है चलो Next National Investment Infrastructure Fund चलो बतागे कुछ दिनों पहले डिसकस किया था हमने NIIF की हमारी बात होई थी If you remember we talked about this अलग-अलग countries से funds आते है Japan, UA, Saudi Arabia, Canada, Australia अलग-अलग countries की मैंने आपके साथ बात किती कि they are investing money into NIF Answer of this question is one only Foreign investors have the 100% stakes in the fund Wrong है ना, यह fund Government of India ने create किया हुआ है Government of India का fund है Still, still, एक point discuss करना चाहूँगा ध्यान दीजेगा Indian government has 49% stakes Indian government के 49% stakes है और बाकी जो stakes है वो बाकी investors के Means domestic as well as foreign investors तो यह fund Government of India ने create किया इस fund के 49% shares government के पास है बाकी जो shares है वो जो investors होंगे उनके पास रहेंगे तो some are the foreign investors, some are the domestic investors इंडिया के भी लोग invest कर सकते है तो उनके पास बाकी बचे हुए shares रहेंगे तो majority shareholding यह Government of India के पास है 49% बाकी जो shareholding है वो divided है कुछ अलग-अलग countries के पास और कुछ Indian investors के पास तो इस तरीके से यहाँपे shareholding रहेगी 2015 में NIF को create किया गया alternative investment fund है और इस fund के उपर regulation सेभी का होता है ध्यान रखेगा यह fund भले Government of India ने create किया भले shareholding 49% Government of India के होगी पर यह जो fund है यह जो fund है this fund is under the regulation of सेभी, Security Exchange Board of India RBI regulate नहीं करती सेभी regulate करती है और इस fund में से infrastructure के लिए अलग-अलग investments किये जाते है तो that is the point over here इसकी बात यहाँ पर की गई है थ्यान रखना यह जो national investment infrastructure fund है it works with the help of finance ministry finance ministry के अंडर यह fund काम करता है यह scenario काम करता है थ्यान रखेगा questions यहाँ पर बहुत सारे आते है कितना capital यहाँ पर है category to alternate investment fund यह मैंने हमारे super coaching के अंदर discuss किया था but anyways super coaching का एक बार lecture देख लीजेगा alternate investment fund का lecture हुआ था banking awareness के उस series में वहाँ पर आपको इसका meaning दिख जाएगा कभी मौका मिला तो YouTube पर भी देख लेंगे discuss कर लेंगे पर यह आपके लिए important है यहाँ पर ध्यान रखिएगा चले आगे बढ़ते so यह थे हमारे कुछ questions guys आज के questions के लिए बात और clear कर देता हो please अच्छे से पढ़िएगा please थोड़ा detail में देखे अभी जो RRB PO के interviews के जो बच्चों के feedbacks आ रहे न अब कुछी को banking awareness नहीं पूछते भया यह कैसे होता है यह कैसे work करता है इसमें exactly क्या scenario होता है तो फड़ा पढ़ाई को और detail में करने की आदत डालिए they are literally asking they are literally checking in-depth knowledge of every person so अगर आप उपर उपर पढ़ोगे अभी बहुत अच्छा लगेगा अभी लगेगा कि मैंने एक घंटे में 10 page खतम कर दिये 50 page खतम कर दिये 100 page खतम कर दिये पर जब इंटरू में जाओगे ना उस hall में बैटने के बाद फिर realize होता है या थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लेता ना तो ये नौबत नहीं आती तो future अगर secure करना है तो अभी please detail में पढ़ने की आदत डालिए वापस एक बार बोल रहा हो क्योंकि वो lacking अभी भी लगता है अभी भी दिखता है चलो super coaching में इसलिए flash sell organize किया गया है आज आखरी दिन है आपको extra 35% off मिल जाएगा अगर आप ये code यूज़ करते हो तो so don't forget to use this code SSC banking railway तीनों exam एक साथ आपको पढ़ने का मौका मिलेगा केवल 1206 में 6 months का subscription है and 20% off the test book super coaching दे ही रही है साथ हमें आपको 35% मिल जाएगा if you'll use this code so don't forget to use this code चलो तो start करते हमने important day देख लिया उससे related हमने policies cover कर ली we discuss about some MCQs also जिसके तुरू और कुछ news हमने cover की अब बात करते है इस news के उपर यादे हमने इसके उपर बात की हुई है Skyroot नाम की company है Hyderabad based company so India का पहला private sector rocket launch किया गया कल India का पहला private sector rocket launch किया गया we already talked about this news Skyroot company का नाम मैंने आपको बताया था Hyderabad best company है इजरो ने Skyroot के साथ मिलके पहली बार private sector के rockets की launching की नाम रखा गया Vikramas Vikramas is the name जान रखेगा तो 3D printing के थूँ इसे create किया गया यह सबसे बड़ी बात है cheapest rocket build in its category यह भी पॉइंट याद रखना company का नाम वापस एक बार कह रहा हूँ Skyroot is the name of the company is a Hyderabad based company याद रखेगा यहार यहाँ पर एक और point मुझे आपके साथ discuss करना है जो Skyroot company है इस company को यह actually startup company है and it is doing amazing job छोटे छोटे satellite launching vehicles यह लोग create करते हैं जैसे एक नाम यहाँ पर लिखा हुआ है याद रखेगा PK Chandana and Naga Daka PK Chandana Naga Daka यह दो इसके founders है इनके द्वारा यह company बनाए गई अब यह जो private sector ने इजरो के साथ मिलके rocket launching की हुई है यह किस policy के अंदर है वो discuss करना जरूरी है एक बार वहाँ पर भी बात कर लेते हैं जी हाँ अब यह point धान रखेगा This is the thing which I wanted to tell you Indian National Space Promotion Authorization Center IN Space यह जो भी अभी launching की है यह किस योजना का यह किस प्रोग्राम का पार्ट है This is the name of the program The program is launched by Department of Space Government of India Dr. Jitendra Singh sir यहाँ पे रहेंगे Indian National Space Promotion Authorization Center IN Space कहते है और IN Space का परपस है Public-Private Partnership for the Space जैसे US की बात करते है SpaceX है यह फिर Blue Origin है Virgin है यह अलगलग कंपनिया है जो NASA के साथ मिलके काम करती है Why not in India? इंडिया में अकेला इजरोई क्यों काम करें Private Sector भी काम कर सकता है और इसलिए Government of India ने इस concept की शुरुआत किये आयन स्पेस फुल फॉर्म याद रखना इंडियन नैशनल स्पेस प्रमोशन ऑथराइजेशन सेंटर इसका Headquarter पहले देख लेते है The Headquarter is in Ahmedabad Ahmedabad में Headquarter It's not Bhopal It's Bhopal तो जल जल में Bhopal पढ़ लोगे फिर काओगे Bhopal Ahmedabad में कैसे आगे It's Bhopal It's the name of the area Ahmedabad के अंदर इसका Headquarter है ध्यान रखना ठीक है Again a very very important दिक्कत है बहुत सारी कभी कभी हो जाती है Yes So Government of India created this program इसी साल इसको launch किया गया वैसे इसी साल इसका इस program का launching है Headquarter कहाँ पे वो भी point हमारा discuss हो गया है So let's go to the next news Next news बड़ी easy है यहाँ दिक्कत नहीं जाएगे आपको commodity तो silver के अलग-अलग artifacts जमाने से जो चल रहे है Silver जो currencies में यूज किया गया या फिर ornaments में यूज किया गया दोनों countries में इसका exhibition है That's it, nothing more यह point यहाँ पे याद रखेगा National museum की बात करें तो 1949 में इंडिया में National museum क्रियेट किया गया New Delhi में 1949 Ministry of Culture के अंदर यह authority आती है वहाँ उनके ministry के अंदर किशन रेड़ी सर मिनिस्टर है उनके अंदर यह काम करता है Denmark की capital Copenhagen Currency इस क्रोने Currency उनकी क्रोने है Prime Minister Matty Fredrickson उनका भी photo यहाँ पे डालके रखा हुआ है That's the point regarding this news इतना enough रहेगा चलो एक काम करते है Denmark का Location एक बार देख लेते हैं This is a North Sea यह North Sea का पार्ट है This is a Baltic Sea North Sea, Baltic Sea उपर Norway है Norway is here और यहाँ पे Sweden है Norway, Sweden और यहाँ पे Denmark है So Denmark is here और नीचे यहाँ पे अगर आप देखते हो तो Germany So Denmark और जर्मनी का जो बार्डर है जुडा हुआ है और प्लस यहाँ पे इनका बॉर्डर जुडा हुआ है with Sweden So Sweden, Denmark यहाँ पे जर्मनी Denmark यहाँ बगल में Netherlands है So this is the Denmark जिसकी बात मैं कर रहा था That's it from this news बाकि तो easy है Denmark recently कहा कहा नीउस में चल रहा है तो यह भी एक point यहाँ पे के रखा हुआ है जो आपके revision के लिए आपको helpful रहेगा कि recently Denmark किस-किस परपस से नीउस में है यह देखेगा Water Sorry, Westwater सिनारियों के लिए Denmark Indian Government को मदद कर रहा है तो यह भी एक बहुत important चीज़ है India ने अपना white paper भी launch किया था Denmark के इस conference के अंदर नीचे आता है Environment Performance Index में तो दो countries अच्छे relation है no doubt about that पर Environment Performance Index में एक सबसे टॉप में और एक सबसे बॉटम में बट यह recent कुछ नीउस है Denmark को लेके याद रखेगा चलो एक और नीउस है Ministry of Port Shipping Waterways is working diligently to develop the maritime sector as a goal of MIV MIV? Maritime India Vision 2030 Who is the Port and Shipping Minister? जल्दी से नाम कमेंट सेक्शन में डाल दीजेगा आयूश मंत्रा ले भी उनी के पास है जिन के पास ये ministry है Now इनों ने recently Maritime sector के लिए मिस जो हमारा समुंदर वाला या ओशन वाला sector उसके लिए MIV Maritime India Vision year देखेगा 2030 2030 इस कंसेप्ट को लांच किया But this concept is launched with the help of one country and that country is Norway ये जो वीजन है इंडिया का 2030 वाला ये वीजन हमने लांच किया पर एक कंट्री के साथ कंट्री का नाम है नौर्वे और फोकस देखिए Norway Norway का ना एक प्रोग्राम है नौर्वे नएक प्रोग्राम लांच किया था 2019 में Norway ने फोक्राम लांच किया था प्रोग्राम का नाम है Green Voyage 2050 Project ये उनका प्रोजेक्ट है इसी प्रोजेट में इंडिया जूड़ गया है इसी प्रोजेक्ट के अंदर इंडिया जूड़ गया है 2030 के साफ से काम करेंगे अब ये green sorry ये green voyage mission है क्या exactly बात करते है ध्यान दीजेगा we'll talk about that yes ये exactly क्या है देखें voyage का मतलब होता है समुंदर से जो ट्राइवल करते है जो समुंदर से हम ट्राइवल करते है that is the meaning of this word ये उसका meaning है green का मतलब क्या हो गया कि समुंदर से बड़ी-बड़ी ships जाती है तो उससे pollution होता है no doubt क्योंकि diesel use किया जाएगा अलग-अलग fossil fuel use के जाएगे so change the technology so that there should not be any kind of pollution तो जो भी आप समुंदर से ट्राइवल कर रहे हो ocean से ट्राइवल कर रहे हो उस ट्राइवलिंग में there should not be any pollution तो 2050 तक की policy है and this policy is launched by this policy is launched by Norway Norway with the help of international maritime organization so Norway and IMO इनका ये policy है international maritime organization headquarter is in London इसका London में headquarter है IMO का इसी concept में अभी recently कौन जुड़ गया है इंडिया ने कहा है कि हम भी आपको help करेंगे मुंबई में ये conference हुई और उसी conference में इंडिया ने अपना 2030 तक का जो planning है वो present किया वो रखा और कहा कि we are going to help you in this particular scenario so Norway के साथ भी हमारी बात हो गई है Norway's capital is Oslo Oslo उनकी capital है क्रोने is the currency वही currency उनका भी है याद रखेगा so that's the point mention here clear नहीं दिख रहा है एक बर बता है यह clear दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है okay white paper क्या होता है देखें white paper का मतलब होता है such kind of document which will give you a recommendations which will give you advice which will give you a planning उसे white paper document कहते हैं so white paper document कभी भी जब present करें है वो पार्लामिन में प्रेजन कर सकते so it's kind of a draft it's kind of a vision it's kind of a planning it's kind of a recommendations that we are going to do something like that तो उसे white paper कहा जाता है तो उसे present किया गया याद रखेगा we have the Sagar Mala project हमारे पास Sagar Mala नाम का project है आपको पता होगा सागर Mala project इसी angle में काम करता है कि हमें हमारे ocean related infrastructure को develop करना है तो 2015 में हमने सागर Mala project को शुरू किया था और सागर Mala project again the same ministry is implementing this सागर Mala project तो मेरे कहल से यह आपके लिए clear रहेगा सागर्ता सागर्तट सम्रुद्धी योजना ये भी हमारे पास है ज्यान रखेगा सागर Mala के अंदर सागर्तट सम्रुद्धी योजना सागर्तट का मतलब जो हमारा coastal area है उसको सम्रुद्ध करने के लिए और उसी योजना के साथ ये maritime india vision 2030 को inside हो रहा है उसका budget देख लिजेगा so estimate cost government ने निकाल कर रखिए 3,62,000 करोड बस वही है कि coastal infrastructure डेवलप करना है coastal areas में industries को डेवलप करना है coastal areas में बाकी भी चीजों को economical angle में develop करना है साथ में environment maintain करना है इसलिए Norway के साथ हमारी बातचीत हुई Norway के साथ हमारा discussion हुआ जो मैंने आपके साथ बात की तो योजना भी यहां पर बात की गई है ध्यान रखिएगा इंडिया ऑस्ट्रेलिया फिफ्ट bilateral cyber policy dialogue another dialogue मैंने आपको कल भी बताया था कल के lecture में कि यार यह ना जब November December आता है बहुत सारी conferences बहुत सारी summits बहुत सारे congress बहुत सारे dialogues orgs organize किये जाते हैं so first we talked about the Norway Norway की बात हुई कल भी हमने अलग-अलग Scandinavian countries का discussion किया था अब यहां पर Australia Australia की capital का है जल्दी comment section में डाल दीजेगा Australia के prime minister कोने जल्दी से comment section में डाल दीजेगा तब तक news के उपर बात करते है the fifth bilateral cyber policy dialogue in New Delhi 2018 से इन dialogues की शुरुआत हुई है और यह dialogue अभी recently organized किया गया it was in New Delhi cyber security के लिए क्या किया जाए बाकी इनफ रहेगा बस इसमें याद रखना दो ministries involved है एक हमारी information technology ministry because cyber security की बात हो रही है तो वो तो आएगा दूसरा अश्वीनी वहिशनो सार information technology minister है दूसरी ministry home affairs ministry अमिश शाह साब की ministry cyber security ना security की बात होगी तो obviously home ministry का भी रोल रहेगा तो इस conference में इंडिया के तरफ से दो ministries ने participate किया बाकी अलग-अलग institution थी पर ministries दो थी एक information technology ministry और दूसरी home ministry याद रखेगा अगें यहाँ पे एक बार बात करते हैं जी आए Anthony Albanese Canberra Australian dollar तो यह basic point है तो यह बेसिक पॉइंट है प्रस ऑस्ट्रेलिया रिसेंटली इंडिया के रिगार्डिंग कहां कहां पे न्यूज में था यह भी चीज़ यहां पे mention की गई है the new prime minister of Australia एक और चीज़ मैं बोलना शायद आपको भूल गया next जो meeting रहेगी cyber security वाली India Australia वाली it will be in Australia वो Australia के अंदर होने वाली है next dialogue वो Australia के अंदर रखा जाएगा यह भी point mention किया गया है the next dialogue जो रहेगा it will be in Australia that's it हां बाकी तो clear है इस news में okay चरूँ यहां पे आते हैं Cambridge dictionary gave the word of the year इन्होंने word of the year दिया और इनका word of the year यह बवाल क्रियेट कर रहा है इनका word of the year है homer sorry homer is the word of the year given by Cambridge dictionary अभी कुछ दिनों पहले हमने collins dictionary का word of the year देखा था collins का यह collins dictionary का word of the year था के called as a prema crisis prema crisis का मतलब है कि जो long term instability है अभी युक्रीन रेशिया वार की बात कर रहे है तो it is created instability it created a danger which is extended और बढ़ गया और extend हो गया उस situation को prema crisis कहता है कि extended instability extended insecurity is called as this यह collins dictionary ने दिया हुआ word of the year है और यह जो word है अब यहाँ पर आते हो homer पे this word is given by Cambridge dictionary अब homer का मतलब क्या है पहली बात तो homer ऐसा कोई यह official word था ही नहीं है नहीं actually there is nothing something like that okay फिर यह word आया कहा से there is something called homerun homerun एक concept होता है जो एक game है जिसमें homerun एक word यूज करते है and that word is using baseball baseball में a word यूज करते हो homerun तो उस homerun को homer homer ऐसा कहा जाता है baseball में baseball को भी देखा आपने वो एक लकडी जैसी bat होती है उसे batter ball मारेगा कि फिर आपका अगर पूरा एक run cover हो जाता है तो उसे अपने homerun कहते हैं कि आपने पूरा एक run cover कर लिया उनको इस तरीके से triangle में दौनना पड़ता है तो आपने पूरा run cover कर लिया तो उसे homerun कहते है तो उसी homerun को new generation homer homer कहते है कि you completed something you completed something you achieved something so that is called homer पर actual ऐसा word नहीं है homer नाम के एक Greek author भी है बहुत पुराने जमाने के Greek author भी है homer नाम के तो यह homer जो word है वो बहुत बार सर्च किया गया बहुत बार उसको देखा गया बहुत बार उसके बार में पढ़ा गया इसलिए Cambridge dictionary ने इसे word of the year घोशित कर दिया इसलिए लोग बड़े गुसा हो गए कि जो actual word है ही नहीं आपने उसे word of the year बोल दिया क्यों कि लोगों ने उसे सर्च किया तो लोग कुछ भी सर्च करेंगे तो क्या आप उसे word of the year बोल सकते हो it can be very debatable topic पर Cambridge ने का कि नहीं यह word of the year है तो है ध्यान रखेगा this is the homer वाला concept यह कहां से generate हुआ homerun is the name baseball में use करते है homer नाम के एक बड़े famous sahitik भी है writer भी है Greek mythology के अंदर और homer का अगर meaning ही discuss करना है तो उसका meaning यह होगा कि जैसे homerun का मतलब है you completed the complete run, you completed the whole run तो वस वही concept you completed something in a stipulated time में आपने कुछ चीज complete कर दी वस उसी को कह सकते है चलो आगे बढ़ेंगे now India is the only country to have received a leadership in family planning India is the only country who received a leadership in family planning award 2022 in a country category और यह हुआ है Thailand में, Thailand में international conference on family planning organized किया गया था international conference on family planning और इस conference में इंडिया is the only country who got this award यह information ट्वीटर के द्वारा मनसुक मंधिया साब ने share की उन्होंने बताया कि इंडिया को इस category में award मिला है और अकेली country है जिसे यह award मिला हुआ है family planning category के अंदर तो पिछले कुछ सालों में इंडिया में family planning को लेके काफी सारे efforts लिए गया, काफी सारे initiatives लिए गया और जिसका result भी काफी अच्छा दिखा है and that's why international conference on family planning जो Thailand में organized किया गया था वहाँ पे इंडिया को यह award दिया गया ध्यान रखेगा now why India got the award, India को award क्यों मिला है तो इसकी जानकरी यहां से पता चलेगी National Family Health Survey 5 अभी recently इसका data present किया गया था National Family Health Survey 5 यह survey क्या कहता है, ज्यान दीजे यह survey यह कहता है the contraceptive prevalence rate has increased substantially from 54% to 67% in the country so India का अगर contraceptives के use की बात की जाए तो वो increase हुआ है people are more aware people are getting more knowledgeable about this and that's the point mentioned and that's why इसके positive results but obvious दिखने वाले है तो National Family Health Survey is given by Health Affairs Ministry और उनी का data यहां पर ही contraceptives के use बढ़ चुके है इंडिया में दूसरा, एक और चीज़ similarly, unmet needs of family planning have witnessed a significant decline of 13 to 19 unmet needs का मतलब क्या है? unmet का मतलब है, जो पूरा नहीं हुआ okay, family plannings को लेके जो problems हो रही थी वो problems का percentage decline हो रहा है okay, means whatever we require to achieve the family planning people are achieving it okay, so unmet needs का percentage decline हो गया का मतलब यह है कि जो हमें अचु करना था, वो अचु हो रहा है so unmet needs is a negative point तो इसलिए अगर इसका percentage कम होता है 13 से 9% हो गया, means हम positive direction में जा रहे है यह उसका meaning यहाँ पे है so यही mention किया गया है again international conference on family planning याद रखेगा, यह conference में 120 countries participate करती है सबसे पहली ऐसी conference यूगांडा में organize की गई थी के such kind of conference was first time organized between Uganda वो एक point याद रखेगा या, जिया 2009 में ऐसा conference सबसे पहले यूगांडा में organize किया गया और recently जो conference है वो organize किया गया है Thailand के अंदर याद रखेगा So that will be enough for the exam point of view मैंने, यहाँ पर मैं discuss करना चाहता हूँ पर आज वक्त उतना नहीं है प्लस काफी लोग की exam भी है हम इसके ओपर बात करेंगे because हमारी exam के लिए यह भी point important है National Family Health Survey मैं जिस survey की बात करता survey number 5 वो survey के ओपर question आते हैं दोस्तों कि कितनी percent महिलाओ को एनेमिया है, इंडिया में किस तरीके से किस-किस disease के problems चल रहे है, इंडिया का health scenario किस तरीके से आगे बढ़ रहा है या कई पर decline हो रहा है, तो इस survey को लेके question exam में आते हैं information डालके रखी हुई है child marriage कितने है, या फिर anemia का rate कितना है, domestic violence कितना है, stunting कितनी है, so everything is mentioned, अगर आपको वक्त मिलता है तो आप पढ़ लीजे, बिल्कुल पढ़ लीजे हम discuss करेंगे जब भी current affairs के session में next week में जब भी time मिलेगा definitely I will talk about it इसके उपर इसी session में बात करूंगा super coaching में अलग से करी लेंगे पर यहाँ पर भी discuss करेंगे ठ्यान रखेगा आगे बढ़ते Memorandum of Understanding is signed between the National Education Society for Tribal Students and 1M1B Foundation 1M1B Foundation का full form है 1 million 1 billion 1 million 1 billion यह US-based foundation है US-based foundation है, इनका tie-up हुआ है National Education Society for Tribal Students Eklavya School याद है Eklavya School Do you remember Eklavya School 1977-78 के time पे Eklavya School concept create किया गया था इंडिया में आज की date में 384 Eklavya Schools working है तो वो जो Eklavya School है Tribal Population के लिए create की गई उन Eklavya School को यही लोग handle करते है National Education Society for Tribal Students यह Ministry of Tribal के अंदर आता है Arjun Munda Sir हमारे Tribal Affairs Minister है उनी के Ministry के अंदर के authority है और Eklavya School जो Tribal Population के लिए create किये जाते है उनको यह handle करते है इनका type हुआ है 1M1B Foundation के साथ It's a New York Best Authority त्यान रखेगा अब यह agreement क्यों हुआ Augmented Reality, Virtual Reality यह curriculum में include करना है तो Tribal Population के curriculum के अंदर Eklavya Schools के curriculum के अंदर उन्हें यह 9S Skills को include करना है 9S Skills को downline for that purpose यहाँ पर agreement हुआ धान रखेगा तो इनका जो agreement है यह पहले दो states में implement होगा Rajasthan और उत्तराखन सबसे पहले दो जगों पर implement करेंगे Rajasthan उत्तराखन फिर बाद में धीरे धीरे बाकी states में भी इसे implement किया जाएगा तो again याद रखेगा The agreement with one of the New York best, US best foundation 1M1B 1 million 1 billion इसका full form है tie up हुआ है with the National Education Society for tribal sorry for tribal students Eklavya Schools को यही लोग handle करते 384 Eklavya Schools आज के date में working है और यह जो augmented virtual reality concept है फिलाल दो states में implement करेंगे Rajasthan और उत्तराखन ठीक है याद रखेगा Sustainable Development Goal Quality Education इसी के लिए यह tie up हुआ है So Eklavya School या फिर जो अभी tie up हुआ है It's all the part of this Sustainable Goal No. 4 Quality Education ठीक है Yes, I guess it is okay That will be the case Google sign M.O.U. with the Karnataka government to support the startup Very simple Recently Google ने किस state government के साथ tie up किया Answer is Karnataka जल्दी से Karnataka के CM और Karnataka के governor साफ का नाम comment section में डाल दीजेगा बड़ा simple सा news है ज्यादा यहाँ पर दिक्कत नहीं जाएगी Purpose होई है कि Karnataka के अंदर जो startup companies है उनको support करने के लिए यह agreement हुआ अब support किस angle में किया जाएगा वो एक बार देख लेते By the way, US, China, India यह top three startup hubs है दुनिया के सबसे जादा startups आपको इन तीन countries में दिखाई देंगे तो इनी startups को help करने के लिए उनको support है for lending, money related, technology related उसके लिए यह tie up हुआ है तो Karnataka के अंदर जो startups काम करेंगे उनको funding की ज़रूत है उनको technological support की ज़रूत है तो Google, with the help of Karnataka government इनको help करेगा इनको support करेगा इसलिए यहाँ पे tie up किया गया So Basavraj Bomae sir यहाँ पे chief minister है थावरचंद Gailot sir यहाँ पे governor है 1st of November 1956 को इस state को established किया गया था याद रखेगा Federal bank ties up with the JCB India to finance the heavy equipment buyer JCB This is the UK best company JCB company की खासियत मैं आपको बताओ यह JCB company का जो नाम है JCB यह नाम इतना famous हो गया कि dictionary में JCB का meaning normally earth digger वाले है JCB आपने देखा होगा वो जो heavy चीजों को उठाते या फिर जो dig करते है जमीन को तो basically यह brand इतना famous हो गया कि इस brand का जो नाम है JCB लोग इसको समझते कि ऐसी मशीन जो earth digger करती है So it's actually a brand 19, sorry, इस brand की बात करें तो 1945 में यह brand create किया गया Joseph Cyril Bamford Joseph Cyril Bamford इसका full form बते क्या है Joseph Cyril Bamford इन्होंने 1945 में यह company London में create की ऐसी मशीन जो normally earth moving objects के लिए या फिर earth को dig करने के लिए उस करेगी पर लोगों ने इस नाम को इतना famous कर दिया कि कोई भी आपको गाड़ी दिख जाएगी इसको JCB ही कहते है इतना famous हो गया इसे बिसलरी का हो गया कोई भी पानी का बाटल होगा लोग उसको बिसलरी ही कहते है वैसी इसका हो गया पर इसका इतना जादा हो गया कि डिक्शनरी में भी JCB as it is equal to a machine who can dig the land ऐसा लिखा जाता है यह होता है नाम कमाना यह होता है ब्रांड क्रियेट करना so that's the beauty but anyways आगे बढ़ते है अब JCB India and Federal Bank इनके tie-up हुए अगर किसी को भी heavy equipment जैसे इनकी जो machines है अगर purchase करनी होगी तो Federal Bank उनको support करेगा suppose for example मुझे JCB की machines खरीदनी है तो Federal Bank के थूँ मुझे easily loan मिल जाएगा finance मिल जाएगा और यही concept mention किया गया है yes that will be enough Federal Bank की बात करें तो शाम श्रीनिवासन सर यहाँ पे head है in charge है Federal Bank 1931 में create किया गया इंडिया का private sector bank है private sector bank है headquarter kochi के अंदर है फिलाल यह MDCU है और यह tag line है so इंडिया की one of the oldest private sector bank is Federal Bank now PM Modi sir 19th of November means आज की बात हो रही है आज काशी Tamil संगम को inaugurate करने वाले इसकी बात हुई थी हमारी last time कि काशी Tamil Tamil culture और जो काशी का culture है उस culture का एक integration program रखा जाएगा तो Modi sahab इस program को आज inaugurate करने वाले है तो हमने बात की थी इसको लेके कि हमारे South India का culture भी बड़ा ही old है बड़ा ही पुराना है वैसा ही North India का भी culture काफी स्ट्रॉंग है तो इन दोनों कल्चर को मिला के एक फंक्शन और्गनाईज किया जा रहा है बनारस हिंदू यूनिविशिटी के अपी थेटर के अंदर और इसी लिए इसको मोधी साब इनागरेट करेंगे यह आने वाले समय का बहुत बड़ा discussion का पॉइंट होने वाला है 250 करोड फाइन फॉर पर्सनल डेटा ब्रिज सो एकना ड्राफ्ट बनाया है गवर्मेंट आफ इंडिया ने ड्राफ्ट एक बिल बनाया डेटा प्रोटेक्शन बिल 2022 यह आने वाला पार्लेमेंटरी सेशन विन्टर सेशन उस विन्टर सेशन में यह बिल रखा जाएगा और फिर उसके उपर पारलेमेंट वोट करेगी तो नया लॉइ इंडिया में आ रहा है डेटा प्रोटेक्शन को ले के बहुत बार होता है न कि it can create a problem, वो problem create कर सकता है and for that purpose just guys one sec 2-3 मिन जो ही yes so, ध्यान दीजेगा yes, so penalty की बात यहाँ पे करेंगे, so 250 करोड़ penalty will be there, 250 करोड़ की penalty यहाँ पे लगने वाली है एक और चीज सबसे पहली बार इंडिया में हो रही है, और वो बहुत काबिले तारीफ है, पहली बार इंडिया के ड्राफ्ट में, इंडिविज्वल को she, या हर के तरह नोट किया गया, यह क्या पॉइंट है, देखिए, यही वाला पॉइंट बहुत matter करेगा मैं आपके साथ डिसकस करता हूँ, फिर लेक्चर को रोकना पड़ेगा विकास किसी और दूसरे फैकल्टी का यहाँ पर सेशन है, धान दीजेगा नॉर्मली जब हम लिखते हैं, किसी भी इंडिविजल के बार में, तो हम ही, हीज, ऐसा लिखते हैं यूपीएसी में, जब मैं यूपीएसी को पढ़ाता हूँ, या फिर आर्बेग, लेटबी को पढ़ाता हूँ, तो मैं हमेशा कहता हूँ, कि लिखते वक्त इंडिविजल को ही या हीज के जगा शी या हर के तरह लिखेगा बहुत अच्छा इंपैट होता है, एंपावर्मेंट का बहुत अच्छा नियम है, और कई सारे ओफिसर लिखते हैं, अब गवर्मेंट ऑफ इंडिया भी अफिशली, अपने डॉकुमेंट में वो जो मैल शावनिजम ता उसको हटा रही है, और जब इंडिविजल्स को लिखेंगे, तो शी या हर के अंगल में लिखा जाएगा और इसकी शुरुवात इसी बिल से की गई है, यह राजू चंदरशेखर, जो हमारे मिनिस्टर साहब है, इन्होंने इन्फॉर्मेशन दिये, तो इंडिया में ऑफिशली, वी स्टाटे दूइग दिस, विच इस वेरी गुड कंसेट, काफी अच्छा कंसेट है, और काफी काभीले तारीफ है, ध्यान रखेगा, सौरी दोस्तों, यह पर रुखना पड़ेगा, और भी बहुत सारी न्यूस थी, और भी बहुत सारी चीज़े डिसकस करनी थी, यह बहुत बड़ी न्यूस थी, अच्छुली, इस वाज बड़ी बिग न्यूस पड़ा रुखना पड़ेगा, टाइम का कंस्टेंट है, तब तक के लिए बाई-बाई, टेकर और अच्छे से एक्जाम दीजेगा, टाइक है, बाई-बाई